नमस्कार, मैं हूँ sweta singh और आप देख रहे हैं सीधी बात। pulwama हमले के बाद पूरे देश में दर्द और आक्रोश का एक ऐसा, एक ऐसी स्थिति है कि हर कोई जानना चाहता है कि इसका जवाब क्या। हमारे साथ इस समय केंद्रीय गृह मंत्री rajnath singh जी हैं। बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
पाकिस्तान का हुक्का पानी तो बंद हो गया, ये शुरुआत है या फिर देश को इन कदमों से संतोष करना होगा?
हुक्का पानी बंद होने से संतोष नहीं करना पड़ेगा,
जी,
इसे शुरुआत ही माननी चाहिए।
क्योंकि इतना साफ था कि पाकिस्तान को किसी भी तरीके से हर तरह की बात करके देख ली गई थी। 2014 में निमंत्रण देकर देख लिया गया था। आज इमरान खान अगर सरकार के कदमों के बाद ये कहते हैं कि मैं आतंक पर बात करने के लिए तैयार हूं, क्या इसे आप उनकी तरफ से नेक नियति मान रहे हैं या पाकिस्तान को इस बार ट्रस्ट नहीं करना है?
जो आतंकवादी घटना हुई है pulwama में, उसके बाद जो भी हमारे बहादुर जवान शहीद हुए हैं, उनकी शहादत के प्रति जिस प्रधानमंत्री ने श्रद्धांजलि न अर्पित की हो, दुख न व्यक्त किया हो, वो प्रधानमंत्री आतंकवाद के मुद्दे पर क्या बात करेगा? बात, बात करने का समय अब गुजर चुका है।
पाकिस्तान पाकिस्तान पर एमएफएन स्टेटस हटाने से प्रहार होगा, उन पर असर पड़ेगा इससे?
कौन सा?
एमएफएन स्टेटस हमने हटाया, 200% कस्टम ड्यूटी कर दी है।
या, या मोस्ट फेवर्ड नेशन का जो हम लोगों ने दर्जा वापस लिया है और साथ ही साथ इंपोर्ट ड्यूटी भी 200% कर दी है।
जी।
जो कुछ भी है, शुरुआत तो एक की है हम लोगों ने, अच्छी है शुरुआत है।
राजनाथ जी, एक सवाल उठता है हमेशा कि हम रिएक्टिव क्यों होते हैं? हम इंतजार करते हैं कि कोई प्रहार होगा उसके बाद हम जवाब देंगे। क्यों ना ऐसा, ऐसी, ऐसा जमीन तैयार कर लिया जाता कि पाकिस्तान इस तरह की चीजें करने, इस तरह की साजिशें रचने से बाज आता।
हम्म। देखिए, ऐसा है कि एक काम तो हमारे प्रधानमंत्री ने किया है कि आतंकवाद के सवाल पर पूरी इंटरनेशनल कम्युनिटी को एक मंच पर लाने में कामयाबी उन्होंने हासिल की है। इसको तो स्वीकार करना पड़ेगा ना।
जी।
और मैं समझता हूँ यह पहल कोई छोटी पहल नहीं मानी जाएगी। और आपने देखा कि कल यूनाइटेड नेशंस सिक्योरिटी काउंसिल में भी जिस चाइना को लेकर जो है तरह तरह की आशंकाएँ यहाँ के लोगों में थी, उसने भी pulwama जो कांड है उसको लेकर जो एक रेजोल्यूशन हुआ है उस पर उसने भी हस्ताक्षर किया है, उसने भी उसकी आलोचना की है। तो कोई छोटी मोटी कामयाबी नहीं है। लेकिन मैं ये मानता हूँ कि अब आतंकवाद पर निर्णायक लड़ाई का अब समय आ गया है और इस बार की जो लड़ाई होगी आतंकवाद के मुद्दे पर, आतंकवाद के सवाल पर, वो निर्णायक लड़ाई लड़ाई होगी।
लेकिन यही चाइना जब masood azhar का सवाल आता है तो पलट जाता है।
हम्म। नहीं, नहीं, मैं कम से कम इस pulwama के सवाल पर तो चाइना साथ खड़ा हुआ।
यह कोई छोटी बात नहीं है।
आपको विश्वास है कि पाकिस्तान पूरी तरह से आइसोलेटेड है इस मुद्दे पर?
मैं यह मानता हूं कि इंटरनेशनल कम्युनिटी में इस आतंकवाद के मुद्दे पर पाकिस्तान पूरी तरह से आइसोलेटेड है।
क्योंकि जो सऊदी प्रिंस यहाँ पर आए, उससे पहले पाकिस्तान गए, वहाँ पर एक अलग बात कही, यहाँ पर आकर अलग बात कही। तो जिस पाकिस्तान को अलग थलग करने की बात हमेशा चलती रहती है, उस पाकिस्तान को कई देश आगे बढ़कर मदद भी कर रहे हैं और यहाँ आकर कहते हैं कि टेररिज्म।
हो सकता है, लेकिन आपने देखा होगा कि यहाँ आने पर उन, बिल्कुल उनका यहाँ के हालात जानने के बाद जो है उन, उनकी उनका एटीट्यूड पूरी तरह से बदला हुआ था।
सर, लेकिन एक तरफ
और उन्होंने दो टूक शब्दों में कहा है कि हम आतंकवाद के सवाल पर भारत के साथ खड़े हैं।
मैं कुछ सवाल आपसे पूछना चाहती हूं जो कांग्रेस ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके सीधे-सीधे आरोप लगाए हैं भारतीय जनता पार्टी पर, प्रधानमंत्री narendra modi पर। सबसे पहला जो आरोप उन्होंने लगाया वो ये कि प्रधानमंत्री जिम कॉर्बेट में, उनके शब्द हैं, चाय समोसा खा रहे थे जब pulwama में,
बहुत बेबुनियाद निराधार ये सब आरोप हैं और मैं समझता हूं कि इस प्रकार से इतने बहादुर जवानों की शहादत पर इस तरीके की राजनीति नहीं की जानी चाहिए।
पर क्या पीएम को वहां से निकलने में देरी हुई थी?
बिल्कुल नहीं मैं मानता। हमारे प्रधानमंत्री से ज़्यादा सेंसिटिव कौन हो सकता है?
क्या उन्हें देर से इंफॉर्मेशन दी गई थी?
ऐसा मैं कुछ नहीं मानता। जब भी उनको इंफॉर्मेशन मिली तुरंत वहां पर उन्होंने बैठकर लोगों के साथ बातचीत करना प्रारंभ किया कि इसमें क्या फर्दर स्टेप लिया जाना चाहिए, क्या क्या होना चाहिए। और जो कुछ भी तब जो जान, जब भी जानकारी उनको तुरंत हुई, तुरंत उन्होंने यह सब सारी वहां पर सारी सिचुएशन को रिव्यू करना प्रारंभ किया था।
उन्हें उसी समय बता दिया गया था।
मैंने मुझे आश्चर्य होता है कि कैसे कम से कम देश की सुरक्षा से जुड़े हुए सवालों पर इस तरीके की राजनीति नहीं की जानी चाहिए।
इस तरह की खबरें आ रही थी राजनाथ जी कि प्रधानमंत्री मोदी नाराज भी हुए कि मुझे देर से क्यों बताया गया। ये खबरें तथ्य के साथ हैं।
नहीं नहीं, बिल, बिल, बिल्कुल नहीं, मे, मेरे सामने इस प्रकार की कोई खबर नहीं आई है। ये खबर कहाँ तैर रही थी इसकी मुझे कोई जानकारी नहीं है। शायद ये कांग्रेस के लोगों के पास खबर होगी, हम लोगों के पास ऐसी कोई खबर नहीं है।
दूसरा आरोप जो कांग्रेस की तरफ से लगाया गया वो ये, जी,
खबर है कि, कि खबर बनाई गई है इसके बारे में भी कुछ नहीं कहा जा सकता।
आपको लग रहा है कि ये खबर बनाई गई है ताकि
कोई और क्या हो सकता है?
पर प्रधानमंत्री,
माने मुझे आश्चर्य हो रहा है कि बताइए pulwama कांड, इतने बड़े कांड, इतने घिनौने कांड, जघन्य कृत्य पर अब तरह तरह के प्रधानमंत्री से सवाल पूछे जा रहे हैं और एक तरफ सारा देश इस समय पूरी पूरी ताकत के साथ सरकार के साथ खड़ा है।
आपको लग रहा है कांग्रेस राजनीति कर रही है इस पर अब?
मैं मानता हूं कि राजनीति कर रही है, नहीं होना चाहिए।
क्योंकि कांग्रेस ने आरोप लगाया कि अगर अमित शाह अपने मंच से ये कहते हैं कि ये बीजेपी की सरकार है, कोई कांग्रेस की सरकार नहीं है, तो राजनीति वो भी कर रहे हैं इस पर।
मैं उनको सुझाव भी देना चाहता हूं कि ना करें।
क्या आप इससे इत्तेफाक रखेंगे?
नहीं नहीं, बीजेपी की सरकार है, उनका कहने का मतलब यह था कि ये सरकार जो है फर्म कन्विक्शन वाली गवर्नमेंट है और प्रधानमंत्री इसके फर्म कन्विक्शन के हैं, डिसाइसिव है।
कांग्रेस ने सवाल कुछ उठाए जो इंटेलिजेंस था कि अगर इस तरह की चीज़ें थीं कि 48 घंटे पहले एक वीडियो जारी किया गया था जिसमें धमकी दी गई थी और बात हो रही थी आईईडी की, तो फिर क्यों नहीं उस रास्ते पर सुरक्षा बरती गई?
देखिए, बातें बहुत सारी इधर उधर की आ रही हैं, लेकिन मैं ये कहना चाहता हूँ कि पूरे मामले की इन्वेस्टिगेशन इस समय हो रही है। एनआईए को मैंने इन्वेस्टिगेशन सौंप दी है। अब वह रिपोर्ट आने के बाद ही कोई कमेंट करना उचित होगा। उसके पहले कुछ अपनी प्रतिक्रिया व्यक्त करना, मैं समझता हूँ कि एनआईए की जांच को प्रभावित करना होगा, इसलिए मैं उसकी मैं प्रतीक्षा कर रहा हूँ।
तो क्या आर आरडीएक्स की जो क्वांटिटी को लेकर भी है वो भी अटकलें हैं अभी?
जितने भी जितने जितने भी सारे सब, सब सवाल खड़े किए जा रहे हैं लोगों के द्वारा, मैं समझता हूँ कि इन्वेस्टिगेशन के बाद जो है चीज़ें पूरी तरह से क्रिस्टल क्लियर होंगी।
शुरुआती कुछ संकेत दिए हैं कि कितना किलो आरडीएक्स हो सकता था उसमें।
अब इसके बारे में निश्चित रूप से कुछ नहीं कहा जा सकता, तरह तरह की बातें आ रही है। कोई 20 किलो 25 किलो कह रहा है, कोई 35 किलो कह रहा है, कोई 50 किलो कह रहा है, इसलिए निश्चित ये कोई नहीं बतला सकता। कोई कह रहा है कि 200 किलो था, तरह तरह की बातें आ रही है। इसीलिए मैंने कहा कि इन्वेस्टिगेशन चल रही है, उसके रिपोर्ट की प्रतीक्षा करनी चाहिए हम लोगों को।
एयर जो पैरामिलिट्री फोर्सेस हैं उनको एयरलिफ्ट करने की बात भी उन्होंने कही कि क्यों नहीं, जब इतने दिनों से बर्फबारी थी, रास्ता बंद था, तो एयरलिफ्ट करके उन्हें क्यों नहीं पहुंचाया गया था?
देखिए, मैं पहले स्पष्ट कर देना चाहता हूं कि कांग्रेस के शासनकाल में ये नहीं कहना चाहिए, मैं नहीं कहना चाहता था, लेकिन जिस तरीके से pulwama के कांड के ऊपर जो है राजनीति की जा रही है, इसलिए मुझे कहना पड़ रहा है कि उस समय तो केवल 4 बार जम्मू से श्रीनगर, श्रीनगर से जम्मूपुर की एयर कोरियर सर्विस थी, लेकिन हम लोगों ने उसको बढ़ाकर 2017 और 18 में केवल जम्मू श्रीनगर, श्रीनगर जम्मू ही नहीं किया, बल्कि जम्मू श्रीनगर दिल्ली, दिल्ली श्रीनगर जम्मू, यह सब सारा, और उस समय केवल 4 बार यह एयर कोरियर सर्विस थी, उसको बढ़ाकर 7 दिन किया है, फिर 4 दिन और बढ़ाया है। यह 2017 में किया है, 2018 में किया है, जब उनकी डिमांड आई है। जवानों के सवाल पर हमारी गवर्नमेंट बहुत ही सेंसिटिव है, बहुत ही संवेदनशील है। मैं तुरंत कार्रवाई करता हूं।
हालांकि इस सब के बीच कुछ ऐसी तस्वीरों से भी असंवेदनशीलता के प्रश्न उठाए गए, चाहे साक्षी महाराज की मुस्कुराती हुई तस्वीर हो या फिर कुछ ऐसे बीजेपी नेताओं की जो जूते पहनकर।
होगा कोई इंडिविजुअल यदि कभी कुछ किया है तो मैं समझता हूं ये उचित नहीं है, नहीं होना चाहिए।
संवेदनशीलता नेताओं में सबसे ज़्यादा ज़रूरी होती है ऐसे मौकों पर।
बिल्कुल आवश्यक है। जो नेता संवेदनशील नहीं है वो जनता की सेवा नहीं कर सकता, देश की सेवा नहीं कर सकता।
राजनीतिक शुरुआती दौर में सारी राजनीतिक पार्टियां एक साथ नजर आई थीं। ये समझ नहीं आया कि एक हफ्ता पूरा होने के बाद अचानक क्यों ये टकराव की स्थिति आ रही है।
यह सवाल तो उन लोगों से पूछा जाना चाहिए जो pulwama का, कांड पर इसमें राजनीति कर रहे हैं। इस सवाल का जवाब तो मैं नहीं दे सकता ना।
पर कांग्रेस बीजेपी के बीच तुलना करने से कहीं शुरुआत तो नहीं हो गई उसकी?
और मैं याद दिला हैं?
कांग्रेस और बीजेपी के बीच तुलना करने के कारण तो नहीं वो राजनीति को आग मिल गई?
नहीं नहीं, मैं ऐसा नहीं मानता।
ऐसा नहीं मानता,
क्योंकि वो भी अपने दौर के तीन युद्ध का जिक्र कर लेते हैं, फिर सैंतालीस, अड़तालीस, पैंसठ, इकहत्तर इनकी बातें करते हैं कि इस समय भी तो।
मैंने उस समय भी जो युद्ध हुआ था पाकिस्तान के साथ तो पूरा भारत एकजुट था, सरकार के साथ खड़ा था। और मैं याद दिलाना चाहता हूँ कि एक बार तो जो भी इंडो पाक वार हुई थी और जिसमें कि बांग्लादेश का क्रिएशन हुआ था, हमारे नेता आदरणीय अटल बिहारी वाजपेयी जी ने संसद में खड़े होकर श्रीमती इंदिरा गांधी की प्रशंसा की थी, उस समय सरकार के कदम की सराहना की थी।
ऐसे में जो सर्जिकल स्ट्राइक के अगुआ थे वो अब जो एक नई समिति एक गठित की है राहुल गांधी ने, उनको कमान दी है उसकी कि वो पता करें कि नेशनल सिक्योरिटी कैसे दुरुस्त रखा जाए, उस पर एक विजन डॉक्यूमेंट वो पेश करेंगे।
मिस्टर हुडा, मैं समझता हूं कि वो वहां पर हैं तो निश्चित रूप से उनको अच्छे सुझाव देंगे, मिस्टर हुडा भी उनको अच्छे सुझाव देंगे, मुझे पूरा यकीन है, क्योंकि वो आर्मी के अफसर रहे हैं।
नॉर्दर्न कमांड जी।
राष्ट्रभक्ति की भावना उनके अंदर कूट कूट कर भरी होगी, उनको किसी पार्टी पॉलिटिक्स से लेना देना नहीं है। वह जहां भी रहेंगे मुझे पूरा यकीन है कि वह देशभक्ति और राष्ट्रभक्ति की ही बात करेंगे।